प्रेम से बोलो जै जै श्री राम, है कसम हमें चत्रपति शिवाजी महराज की, सावगंध है हमें महराना प्रताप जी के चर्णों की, हम उनके सपनों को साकार करके दिखाएंगे प्रबोशरी राम चन्जी के वनसजों हम बीजेपी वाले इस धर्ती पर फिर से राम राज लाएंगे मित्रों स्मार्ट नहीं सबसे स्मार्टी आपके अपने भारतिय जन्ता पार्टी पूरे विश्यु में हिंदुस्तान का डंगा बजाने वाली हमारे प्यारे भारत देश की एक मात्र वन एंड उनली वन इमानदार शानदार और धमदार पार्टी भीजेपी देश भक्ती का एक छोटा सा जर्रा भी टकरा जाता है देश द्रोही पहाड से देश भक्ती का एक छोटा सा जर्रा भी टकरा जाता है देश द्रोही पहाड से हाँ उसनों की बुलंदिया देखकर थरथराते हैं फिरोधी बीजेपी वालों के दहाड से जो काम सत्तर वर्षों में ना हो सका उसे हमने करके दिखाया है मिटा के वजूद आतंगवाद का देश द्रोहीं के होसलों को हमने धूल चटाया है जजबा हो जिसमें देश की हिफाज़त का वो देश द्रोहीं पर पूरी ताकर से चोट करते हैं नमक हो जिसमें देश भक्ती का वो सर्फ बीजेपी को वोड़ करते हैं मुंबई हो दिल्ली हो चाहे लखनों हो या पटना प्यारे देश भक्तों डटे रेना बीजेपी के समर्थन में क्योंकि हम गव देश द्रोहीं से हैने पटना बीजेपी और देश द्रोहीं में छिडी है जंग देवियों और सज्जनों बताइए आप हो किसके संग उखार पे को उन तकतों को जिनके मनसूबे देश हित में नहीं है मैं आप से कहना चाहता हूँ बेनों और भाईयों कि बीजेपी पार्टी के जैसे देश भक्त पार्टी और कोई नहीं है हर शहर, हर गली, हर चौराहे, हर नुकड़ पर बुलंदियों को चूती बस एक ही आवाज है देश भक्ती के जजबे से लैश, हर देश भक्त के दिल में बस पीजेपी का ही राज है याद रखना बैनोर भाईयों, जिस समय हमारे कश्मीरी पंडितों पर अत्याचार हो रहा था उन्हें मार मार कर बे रहमी से कश्मीर से बाहर ख़देड़ा जा रहा था उस समय उस राज्य के फारुक अब्दुल्ला और कॉंग्रेस पार्टी की वाले मौन थे केंद्र में राज करने वाले विशुनात प्रदाप सिंग प्रधान मंतरी मौन थे आज उन्ही कश्मीरी पंडितों का पुनरवसन और उन्हें नयाज बिलाने का बीड़ा किसने उठाया निगाहों में हो जिनके कुछ कर गुजरने की हस्रत वो अपने तम पर आगे बढ़ना जानते हैं रगों में हो खून जिनके देश भक्ती का वो सिर्फ और सिर्फ बीजेवी को ही मानते हैं रगों में खून बैता है पानी नहीं देश भक्तों की निगाहों में कमल के फूल से बढ़कर और कोई निशानी नहीं उन शहीदों की शहादत की कसम हम उनके बलिदान को वेर्थ न जाने देंगे उन शहीदों की शहादत की कसम हम उनके बलिदान को वेर्थ न जाने देंगे देश के दुश्मनों को मदद पहुचाने वालों को हम कभी सत्ता में आने न देंगे रुलाया है जिसने बेबस किसान के घर वालों को हम उन जालिमों को कभी हसने न देंगे ये देश हिंदुस्तानियों का हम यहाँ पाकिस्तानियों और बांगलादेशी घुसपैडियों को हरगिज बसने न देंगे हिंदुत्व का दिखावा करने वाले सिर्फ दिखावे के लिए भगवा उड़ते हैं देवियों सजनाउ जनके से सुनाइगा कि हिंदुत्व का दिखावा करने वाले सिर्फ दिखावे के लिए भगवा यह उड़ते हैं वो देश द्रोहियों और दंगाईयों पर होने वाली कारवाई को जलिया वाला बाग से जोड़ते हैं हिंदुत्व हिंदुत्व का धोंग रचने वालों को अब हमें सबक सिखाना है क्या होती है शान भगवा की यह हमें उनको दिखाना है कुर्सी के लालच में जो दुश्मनों के आगे जुक जाते हैं वो अपना वजूद देश भक्तों की निगाहों में हमेशा के लिए गवाते हैं अब की बारी सब से न्यारी फिर आयेगी सरकार हमारी अब की बारी सब से न्यारी फिर आयेगी सरकार हमारी देखेगी अर देखेगी ये धुनिया सारी BJP बाड़ी सब पे भारी आयेगी फिर आयेगी BJP रोकना मुम्किन नहीं BJP के कारवां को क्योंकि हर जुबां पे बस BJP का ही नाम है मिड़ जाते हैं हमको मिटाने वाले क्योंकि हम पे कृपा बरसाने वाले प्रभू श्री राम है प्रेम से बोलो जय जय श्री राम प्रेम से बोलो जय जय श्री राम देवियों और सर्जनों माताओं और बहनों तड़ा नव यूग के नव जवानों आपने अपनी सूज बूज और समस्दारी से चुना एक बार फिर वही सुने रहा है आपके हाथों में क्यूंकि अब आगया है इलेक्शन और जब इनन वाली कहते हैं हम क्योंकि भली भाती वाकिफ है कि बेजेपी के और मेरे प्यारे देश्वासियों जहां तत बात है अच्छे दिनों की तो है वचन सब के अच्छे दिन आएंगे वादा अपना सब के संवी भाएंगे मेकिन इंडिया तच करके दिखाएंगे रामलला जी का मंदिर बनाएंगे आपकी बीजेबी पार्डी में इमानदार समझदार तदा दमदार और करतेविनिष्ट पुर्धान मंत्री है क्योंकि मोदी जी मित्रों मोदी जी के आने से हैं इस सहसी धैरवान और हिम्मत वाले से लड़ने के लिए चोर सारे भले एक हो जाएं जनता से फिर ऐसी मुह की खाएं दिन में तारे उन्हें दिख जाएंगे सपने गट बंधन के तुट जाएंगे सर्जिकल स्ट्राइक हो एर स्ट्राइक हो या फिर आयध्या में हमारे रामलला जी के मंदिर निर्मान की बात हो या फिर हमारे मुस्लिम माताओं और बहनों के आन बान और शान तता उनके स्वाविवान के लिए तीन तलाग की बात हो चाहे कश्मीर से धारा 370 हटाने की बात हो हमारे हिंदुस्तानी नागरिकों के रक्षा तता उनके हित में बनाए गए CAA, Citizenship Amendment Act या NRC जैसे नागरिक कानून को लागू करने की बात हो मूदी जी की कूट निती ने पूरे विश्व में भारत का ऐसा दबदबा बनाया के कल जो हमको थे आखे दिखाते आज वो हमसे हाथ मिलाते मूदी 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 कल जो हमको थे आखे दिखाते आज वो हमसे हाथ मिलाते दुनिया ने अपना लोहा है माना हिंदुस्तानी है वेश्टिये जाना हमारा भारत देश देश बजला है उसके आने से बचना मुश्किल है उसके निसाने से देश हित में वो जो चाहेगा बात बस भही होगी अपनी कारिश है दी वचनपूर्ती और अपनी इमानधर के कारण हम भारती जन्दा पार्डी वाले हर दिल पे राजी करे हम पे सव नाजी करे कल जो की यह था काम उससे ज्यादा आजी करे कामदारों की बात चली तो लोग बोले भारती जनता पार्टी का एक मात्र धेए एक मात्र सपना एक मात्र लक्ष हम सब जानते हैं भेन और भायों कि हमारी भारती जनता पार्टी के सत्ता में आने से पहले विरोधी पार्टी खाबोले बाला लेकिन इतना किया घोटाला जिन गरीबों के बच्चर हुए बच्तर लटके बेबत की सान फासी पर लेकिन इन्हें कहा फर्क पढ़ता इनका काम बनता तो भाड में जाए जनता अरे टूटा घुरूर इनका सियासत भिशेटरी भाई और आदरनी ये माताओं तदा बेनों आपसे हाँच जोड़कर बिनती है कि आने वाले इलेक्शन में या आने वाले चुनाओं में या कहें आने वाले मददान में आप अवश्य मतदान कीजिएगा आइए हम और आप मिलकर आप सभी लोग जानते हैं कि बीजेपी को क्यों चुनना है amo ओके तर्ककी वात चली तो मित्रों याद रहे सबता में जब पीजेन वाले आते हैं जब आते हैं प्रगति लाते हैं चोरी डर के फिर तर तर आते हैं धेशिक करता है हम पे घुमान प्यारे देजवाजियों आप भरश्टाचारी लालची तदा चापलोसों की बातों में गणा पिना आना क्योंकि ये लोग आपसे जूट बोलते हैं ये लोग आपको बहलाते हैं फुशलाते हैं अरे इनके हुक्मरान तो आपसे ये गद हैं कि ये लोग आपके लिए लगाएंगे होता क्या है कि कभी-कभी भोली-भाली तथा नादान जनता इनके भैकावे में आ जाती है और इनके कुछ भ्रेष्ट और स्वार्थी नेता इस देश की बागडोर धाई 1500 और 35 जैसे अंकों का अविश्कार करने वाले यह यूं कहें कि टुकुडे टुकुडे गैंग जैसे लोग जो देश के विरोध में नारे लगाते हैं तदा देश की बरबादी की मनोकामना करते हैं उनका समर्थन करने वाले और आतंकवादी और दंगाईयों के प्रती सहन भूती रखने वाले अरे भाया जो गरों से मेक इन इंडिया नहीं बलकि हमाने देश के स्वाविमान की धज्यें उडाते हुए बड़ी बेशर्मी से रेप इन इंडिया कहने वाले पपू के हाथों में देना चाते हैं क्योंकि ये लोग सोचते हैं कि पपू लगाएगा यहां पपू लगाएगा अब आलो की फैक्टरी आलो की फैक्टरी प्यारे बहनों और भाईयों आप तो जानते ही हैं कि पपू अब आपसे मैं क्या बता हूँ मुझे तो ये कहते हुए विशर्म आती है कि पचकानी है इसकी हर बात कुछ कर दिखाए नहीं ऐसी आवकात हमें ऐसे लोगों की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि आपके आशिरवार से जानते हो क्यों क्योंकि और ये संभव हुआ आपके आशिरवाद आपके विश्वास और आपके आशाओं पर खरे उतरने के कारण हम चानते हैं कि दीन दुखियों को जरुत मंदों को तदा कमजोरों को दोस्तों आप उन लोगों की बातों को जरा भी तवज्वास नहीं दोस्तों दीजेगा जो हमारे देश के वीर जवानों की वीरता और शौरे पर शक करते हुए उनसे सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक के सबूत मांगते हैं वो शायद जानते नहीं कि ये बीजेपी की सरकार है यहां पर आतंकवादी हमलों की सिर्फ कडी निंदा ही नहीं बलकि दुश्वनों को उनके घर पे घुसके मारते हैं देवी और सजन बहुत हो गए आतंगवादी हमलों की कडिनिंदा अब हम आतंगवादियों से चुन-चुन कर इंतकाम लेते हैं लेकिन बैनों और भाईयों क्या बताऊं आपसे बहुत दुख होता है उस समय जब हमारी विरोधी पार्टी वाले अपने बयानों से पाकिस्तान का साथ देते हैं जवादिलों के धड़कन बुज़रुगों का आशिरवाद लोगों का एक मात्र विश्वास स्वर्ण वर्गों का दलित भाईयों का गरीब या पिछली जाती एवं समाज के लोगों का एक मात्र मसीह विपक्षी पार्डियों की जुआँ पर बस एक ही नाम वो बेचारा गरीब चाय बेचने वाला जो सौभाग से हमारे इस देश का प्रधान साथ सेवक है आज उसकी आखों में बस गरीब लाचार और मजबूर माताओं बेहनों तता भाईयों के आसुं है वो उन सब की मदद तहे दिल से करना चाहता है क्या उस नरेंद्र मोदी जी के प्रती हमारा कोई करता भी नहीं हमारा कोई फर्ज नहीं मित्रों वो शेर अकेला लड रहा क्या उसके प्रती हमारा कोई फर्ज नहीं हम वो शेर अकेला लड रहा क्या उसके प्रती हमारा कोई फर्ज नहीं हम वोट सिर्फ BGB कोई देंगे क्योंके हम खुद्दार हैं खुद्गर्ज नहीं मित्रों थैंक यू धन्यवाद शुक्रिया आपका भार मित्रों थैंक यूबी प्रती हमारा कि वोट थैंक प्रती हमारा कोई सब्ट आपका खुद्दाने झाला कोई वोट्बी